नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है Redmi 9 और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में एप्लीकेशन हाइड कैसे कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके मोबाइल में जो भी एप्लीकेशन है उसको अगर आपको हाइड करना है तो उसकी सेटिंग आप कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल नोटिफिकेशन आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरे आने वाले अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अब आपको क्या करना है, सेटिंग पे जाना है और सेटिंग पे जाने के बाद ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको इस पर क्लिक करना है और ऐप लॉक पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऐप लॉक पे क्लिक करना है और टर्न ऑन पे आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आप कोई सा भी एक पैटर्न ड्रॉ कर लेंगे और अगर आपको पैटर्न ड्रॉ नहीं करना है, पिन या पासवर्ड लगाना है तो चेंज पासवर्ड पे क्लिक करना है। आपको पिन पासवर्ड का ऑप्शन आ जाएगा तो आप यहाँ से लगा सकते हैं। मैं इसको कैंसिल कर दूँगी, पैटर्न पे ही रहने दूँगी। तो यहाँ पे अपनी पसंद का एक पैटर्न ड्रॉ कर लूँगी, दोबारा से ड्रॉ करना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद साइन इन मांगा जा रहा है आपसे, तो अगर आप एम आई अकाउंट वगैरह आपका कोई है पुराना तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, अदरवाइज़ not now पे आप क्लिक कर देंगे। तो मैं यहाँ पे not now पे क्लिक कर दूँगी, ग्रे वाले ऑप्शन पे। और इसके बाद आपसे फेस लॉक के लिए बोला जा रहा है कि एप्लीकेशन हाइड करने के लिए आपको फेस लॉक लगाना है या नहीं लगाना है, तो मैं नहीं लगाना चाहती, मैं कैंसिल कर दूँगी। अब आपसे फिंगरप्रिंट का ऑप्शन पूछ रहा है कि फिंगरप्रिंट भी ऐड करना चाहते हैं अनलॉक करने के लिए, तो मैं यहाँ पे नहीं लगाना चाहती, तो मैं यहाँ पे क्लिक कर दूँगी कैंसिल पे। आपको लगाना है तो आप सेटिंग पे क्लिक कर देंगे, तो मैंने कैंसिल पे क्लिक कर दिया। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं ऐप लॉक का ऑप्शन आ रहा है, आपको ये हिडन ऐप पे क्लिक करना है। तो यहाँ से आप हिडन ऐप पे और ऐप लॉक पे चले जाएंगे। तो मैंने यहाँ हिडन ऐप पे क्लिक किया और गॉट it कर देंगे तो यहाँ पे आपकी सारी एप्लीकेशन खुल के सामने आ जाएंगी। तो यहाँ पे आपके ट्वेंटी ऐप्स आ रखे हैं, तो आप इस पर क्लिक कर देंगे और नेक्स्ट कर देंगे, गॉट it कर देंगे और इस पर क्लिक कर देंगे। जो भी आपकी गेम वगैरह हैं वो सारी हाइड हो जाएंगी आपकी स्क्रीन से। तो जिली ऐप भी मैं यहाँ से हाइड कर देती हूँ और इसके बाद मैं यहाँ पे बैक कर दूँगी नॉर्मली। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे आपको वो वाली एप्लीकेशन देखने को नहीं मिलेंगी जो आपकी एप्लीकेशन वहाँ थी। तो गेम्स पे मैं जाके दिखा देती हूँ, सिर्फ तीन गेम दिखाई दे रही है यहाँ पे आपकी, वो बाकी की गेम हाइड हो चुकी हैं। और अगर आपको हाइड एप्लीकेशन पे जाना है तो उसी मेथड से जाना होगा, सेटिंग से जाके और इसको स्क्रॉल करके और ऐप्स पे जाके, ऐप लॉक पे जाके और पैटर्न ड्रॉ कर देंगे और इसको कैंसिल कर देंगे। तो यहाँ हिडन ऐप्स में ये सारी एप्लीकेशन आपकी आ जाएंगी। तो इस टाइप से आप अपनी एप्लीकेशन को अनहाइड कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी जो भी एप्लीकेशन मैंने हाइड की थी वो सारी अनहाइड हो गई हैं। तो इस टाइप से एप्लीकेशन को अनहाइड और हाइड कर सकते हैं आप अपने मोबाइल में। तो I hope का इसी वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।